आपके ही यूट्यूब चैनल में स्टे विथ मी में। और इस वीडियो में हम SYLLABUS डिस्कस करेंगे किसका, जैसा कि आप सब लोगों को पता है कि हेड कांस्टेबल के लिए vacancy आ चुकी है bsf में। तो bsf में दो पदों में vacancy, एक तो RO और एक RM, एक रेडियो मैकेनिक और रेडियो ऑपरेटर के लिए। हम दोनों का SYLLABUS बड़े ही अच्छे से डिटेल में डिस्कस करने वाले, एक एक चीज़ देखेंगे, जितनी गहराई तक जा सकते हैं जाएंगे, आपके सारे डाउट, आपकी सारी संख्याओं को खत्म कर देंगे हम, ठीक है। और आपको करना क्या है, बने रहना मेरे साथ शुरुआत से अंत तक। तो बिना देरी किए हुए हम शुरू करते हैं। तो देखो बच्चों, इसका जो SYLLABUS है, जो EXAM PATTERN है, बाकी एग्जामों से थोड़ा सा अलग है। हम देखेंगे वो क्या अलग है। हर SYLLABUS की तरह इसका SYLLABUS नहीं, ये टोटली डिफरेंट है, ठीक है। ना आपकी इसमें गणित आ रही है उस तरह की, ना आपकी रीजनिंग उसी उस तरह की आ रही है, तो एकदम से अलग है। तो आप सही से अच्छे से समझ लीजिएगा इसे। चलो शुरुआत करते हैं। और इसका जो है ना डिटेल में वीडियो, आप फॉर्म कैसे डालें, क्या दुनियादारी, सब कुछ मैं एक पुराने वीडियो में डिस्कस कर चुका हूँ। इस वीडियो में ओनली एंड ओनली SYLLABUS और आपका EXAM PATTERN. अब देखो, सबसे पहले आपका जो फेज़ वन होगा उसमें आपका क्या होगा, आपका होगा एक Written Test आपका, ठीक है। और Written Test जो होगा वो ऑनलाइन नहीं होगा, आपको बिठा के आपको आ, पेपर दिया जाएगा, आपको OMR सीट दी जाएगी, आपको गोले करने खाली करने पड़ेंगे। तो कहने का मतलब ये हुआ कि बच्चों आपका ऑनलाइन टेस्ट नहीं होने वाला, OMR बेस्ड होने वाला है, ठीक। आपको एक मिलेगी, आपने बहुत दिए होंगे एग्जाम, उसमें गोले काले करने होते पूरे पूरे, कोई गोला आधा खाली छोड़ना नहीं देना, ठीक है। तो वैसे तरह का आपका टेस्ट होने वाला है, ठीक है। अब एक बात बताऊं कि ये जो टेस्ट है इसमें सिर्फ आपको क्वालिफाई करना है। आपको अगर आप जनरल वाले हो तो करीब करीब आप अड़तीस परसेंट नंबर लेके या इससे ज़्यादा नंबर लेके आइएगा तो आप इसमें पास हो जाओगे। और एक इंपॉर्टेंट बात बताऊँ मैं आपको कि इसके जो नंबर आएंगे आपके, जो पहला आपका फेज़ वन का Written Test होगा, इसके नंबर Final मेरिट लिस्ट में शामिल नहीं होंगे। दोबारा से मैं कहता हूं कि इसमें जो नंबर आएंगे वो आपके Final मेरिट लिस्ट में शामिल नहीं होंगे, बस आपको इसमें क्वालिफाई करना है। बात समझ गए। अब देखो vacancy कितनी थी हमारी, एक हज़ार बहत्तर vacancy थी बच्चों, ठीक है। अब इसके बीस गुना बच्चे इस फर्स्ट एग्जाम में जो है ना इसी से सेलेक्ट किए जाएं। कहने का मतलब ये हुआ तो करीब करीब बीस हज़ार बहत्तर लड़के इस एग्जाम से सेलेक्ट कर लिए जाएंगे। बाकी जितने भी फॉर्म पड़े वो लाख, दो लाख, तीन लाख सब आउट कर दिए जाएंगे। तो बीस हज़ार बच्चे सेलेक्ट हो गए सेकेंड फेज़ के लिए। अभी मैं इसका SYLLABUS वगैरह और डिटेल में जाऊंगा, पहले मोटी मोटी बात देख लेते हैं क्योंकि ये थोड़ा सा अलग है, तो सारी चीज़ें मैं बता के चलने वाला हूँ, कोई चीज़ छूटेगी नहीं, आपको कमेंट करने का मौका नहीं मिलेगा। अब देखो जो आपका सेकेंड फेज़ आया बच्चों, इसमें दो तरह के आपके टेस्ट होने वाले हैं। इसमें एक तो PST होगा, जैसा कि आपको पता है फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, इसमें आपके शरीर की लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई वगैरह नापी जाती है। इसके बाद आपका होगा फिजिकल इफिशिएंसी टेस्ट, इसमें आपको रनिंग वगैरह, शॉर्ट पप, पुलअप्स वगैरह ये सारी चीज़ें देखी जाएंगी। मैं ये भी आपको डिटेल में बताऊंगा, ठीक है। ये भी सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का है, इसमें आपको अलग से कोई नंबर नहीं मिलेंगे। अब लेकिन बेटा जब आपका PST और फिजिकल इफिशिएंसी टेस्ट हो गया और आपके डॉक्यूमेंट वेरीफाई हो गए, इसके बाद का जो टेस्ट है Descriptive Test, सब इसी का कमाल है।
इसी के बेस पर मेरिट बनेगी। जो बच्चे इस टेस्ट में अच्छे जितने ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ले आएंगे उन्हीं को शामिल किया जाएगा। जो Final मेरिट लिस्ट बनने वाली वो आपकी Descriptive Test के ऊपर बनने वाली है। अब देखो, डिस्क्रिप्टिव आपने अंग्रेजी में सुना ना हो तो मैं आपको हिंदी में बताऊं, इसे कहते हैं वर्णनात्मक परीक्षा। वर्णनात्मक मतलब जिसमें वर्णन करना हो, लिख के बताना हो। ये कोई ऑनलाइन नहीं है, आपने एक क्वेश्चन उसके चार ऑप्शन आपने टिक कर दिया, भाई ये वाला सही, तुक्का भी मार दिया, कई बार चल गया। इसमें आपको जैसे आपने कक्षा छः सात आठ नौ दस में आपने इम्तहान दिए हैं, बोर्ड के एग्जाम दिए हैं, आपको कॉपी पेन से लिखना पड़ता है, उस तरह का आपका ये एग्जाम होने वाला है। तो देखो बच्चों, इन दोनों के लिए अलग अलग प्रोसीजर, अलग अलग जो है ना चीज़ें आएंगी। खैर का ज़्यादा अंतर नहीं है RO में और RM, मतलब कि रेडियो ऑपरेटर में और रेडियो मैकेनिक में SYLLABUS में ज़्यादा अंतर नहीं, बस इलेक्ट्रॉनिक्स का अंतर है जो कि रेडियो मैकेनिक में पूछी जाएगी। मैं उसके बारे में भी डिटेल में नीचे चर्चा करूँगा। अब ये बात हो गई। अब इसके बाद जो लास्ट फेज बचा आपका मेडिकल एग्जाम बचा। मेडिकल के बारे में भी मैं मोटी मोटी बातें आपको बताऊंगा। अब जो बच्चे Final मेरिट लिस्ट में आ जाएंगे, जिसके Descriptive Test में ज़्यादा नंबर होंगे, वो हो जाएगा सिलेक्ट। अब देखो हम डिटेल में चलते हैं सारे के बारे में, एक एक करके हर चीज़ के बारे में डिटेल में चलेंगे। थोड़ा सा इसे नीचे कर लेते हैं, इन्होंने जो है ना ऊपर नीचे कर दिया थोड़ा ये सारी चीज़ें। ये मैंने ऑफिशियल नोटिफिकेशन से ये मैंने पीडीएफ Download की है, तो थोड़ा सा कलर इसका सही नहीं है, लेकिन क्या करें, जो ऑफिशियल है ऑफिशियल है। अब इसमें हम कुछ कर भी नहीं सकते, इन्होंने जिस कलर की दी उसी कलर की हमने आपको दिखा दी। इससे क्या होता है, अगर मैं कहीं और टाइप करके बनाता तो गलती की गुंजाइश हो सकती थी, लेकिन ये इसमें कोई गलती की गुंजाइश नहीं, जो लिखा है पत्थर की लकीर है, ठीक है। अब देखो फिजिकल स्टैंडर्ड चेक जो मैंने आपको बताया था उसमें क्या होनी चाहिए आपकी हाइट वगैरह। हाइट देखो दोनों लोग अप्लाई कर पाएंगे, फीमेल भी अप्लाई कर सकती, मेल भी अप्लाई कर सकती। तो हाइट आपकी मेल के लिए एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर, सीना आपका अस्सी सेंटीमीटर और फुलाव आपका पाँच सेंटीमीटर होना चाहिए, तो सीना पचासी सेंटीमीटर तक फूलने के साथ में हो जाना चाहिए। अगर आप फीमेल हैं तो आपकी हाइट नापी जाएगी सिर्फ एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर, सीना आपके लिए एप्लीकेबल है नहीं, और हाइट आपकी जो आपका वेट है वो आपकी हाइट के अनुसार होना चाहिए, ठीक है। अब देखो अगर आप इन रीजन से बिलोंग करते हो, जैसे सिक्किम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, कोहिमा, मेघालय, असम, मिजोरम, आप ये पढ़ लीजिएगा तो आपको हाइट में छूट मिलती है, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए। अगर आप इन क्षेत्रों से बिलोंग करते हो फिर भी आप एसटी वगैरह हो, अगर आप एसटी वगैरह हो और इन क्षेत्रों से बिलोंग करते हो तो आपको थोड़ी सी और ज़्यादा छूट मिल जाती, वो छूट आपकी हाइट में मिल जाएगी एक सौ बासठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर, क्योंकि कुदरत ऐसी है कि वहाँ पर जो लोग होते हैं उनकी हाइट ज़्यादा नहीं जाती, इसलिए जो है ना छूट दी गई है। तो ये बात इसकी हो गई। अब हम थोड़ा सा और नीचे नीचे चलते हैं ताकि और आपको अच्छे से मैं बता सकूँ सारी की सारी चीज़ें। जो आपका मेडिकल होने वाला है, जो Final होगा मेडिकल, उसके बारे में भी थोड़ा सा देख लेते हैं। आपकी आइज़ होनी चाहिए छः बटा छः और दोनों आइज़ को मिला के आपकी छः बटा नौ आइज़ हो, मतलब कि आइज़ अच्छी होनी चाहिए, आपकी आई साइड अच्छी होनी चाहिए, ध्यान रखिएगा, ठीक है।
Without correction without wearing glasses, तो ध्यान रखिएगा बिना ग्लास के आपकी आइस इतनी होनी चाहिए, मतलब चश्मा लगा के, ऐसा नहीं कि चश्मा लगा के आपकी आइस फिट हो जा रही तो आपको ये ले लेंगे, नहीं ऐसा नहीं है। बिना, देखिए लिख रखा है इन्होंने, विदाउट वियरिंग ग्लासेस आपकी आइस इतनी होनी चाहिए, ठीक है। छः बटा छः पर आइस की, और टोटल अगर देखोगे तो छः बटा नौ। ये बात होगी क्लियर। इसके बाद जो है ना, must pass high grade colour vision test. ये क्या होता है कलर विजन टेस्ट? क्या होता है, आप कलर में मतलब रंगों में अंतर कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो। लाल रंग आपको लाल रंग ही दिख रहा है कहीं, ऐसा तो नहीं लाल रंग हरा दिख रहा है, ठीक है। तो इस तरह आप ध्यान रखिएगा, ये आपका टेस्ट होगा। इसके बाद जो आपका टेस्ट होगा आप देख सकते हो फ्लैट फीट टेस्ट, ठीक है। और नॉक नी, ये तो सब जानते हो, जैसे फ्लैट फीट क्या होता है, आप फ्लैट जैसे ज़मीन पर चलते हो आपका पंजा पूरा छप जाता है एकदम से, तो वो गड़बड़ है, तो आपको जो है ना रिजेक्ट कर देंगे। तो ये सारी चीज़ें आपकी चेक की जाएंगी। इसके बाद आपको sound mental and body health, मतलब कि आप दिमाग से संतुलित व्यक्ति होनी चाहिए और शारीरिक रूप से भी संतुलित होनी चाहिए। ये चीज़ आपकी मेडिकल कुछ खास नहीं है, इतना सा मेडिकल के बारे में इन्होंने लिखा है, तो एक बहुत ज़्यादा हार्ड मेडिकल आपका नहीं होने वाला है, ठीक है। अब ये बात हो गई। अब हम चलते हैं डिटेल आपके SYLLABUS की तरफ, ठीक है। तो SYLLABUS बस आजा, गिली गिली छू अभी आता है। अब देखिए मेथड ऑफ सिलेक्शन, जो आपका पहला टेस्ट था उसके बारे में आप डिटेल में चर्चा कर लेंगे। तो देखो जो आपका पहला हाँ है होने वाला है वो सेम है, चाहे आप RO के लिए अप्लाई किया हो चाहे आपने RM के लिए। RO मतलब मैं आपको ऊपर बता चुका हूँ, और ये आपका रेडियो मैकेनिक और रेडियो ऑपरेटर। तो देखो इसमें क्या क्या आएगा, आपका तीन घंटे का टोटल पहला फेज होगा, तीन आवर्स का, ठीक है। इसमें क्वेश्चन होंगे सौ, टोटल नंबर होंगे दो सौ। गलत किया निगेटिव मार्किंग मिलेगी, दशमलव पाँच नंबर, एक चौथाई नंबर आपसे काट लिया जाएगा, ठीक है। टोटल दो सौ नंबर का है। अब आएगा क्या क्या, फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ। सबसे ज़्यादा फिजिक्स आएगी चालीस नंबर की, फिर मैथ्स और केमिस्ट्री बीस बीस नंबर की, और इंग्लिश एंड जीके आएगी बीस नंबर की। टोटल क्वेश्चन इस तरह सौ हो गए, टोटल मार्क्स आपके दो सौ हो गए। और जो आपका SYLLABUS है बच्चों, ये कक्षा बारह का पूरा SYLLABUS है। अगर आप यूपी, एमपी, बिहार किसी भी बोर्ड से हो, अगर आपने बोर्ड पर अच्छी कमांड है, आपके बोर्ड में अच्छा पूरा फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ आता है, तो आपको सेलेक्ट होने से कोई नहीं रोक सकता। तो जो आपका आएगा सिर्फ आपका बोर्ड का हो गया। और इन्होंने बताया कि सीबीएसई बोर्ड, ये तो कोई भी केंद्र का एग्जाम हो तो हर क्वेश्चन सेट जो होते हैं वो सीबीएसई बोर्ड से ही सेट होते हैं। तो सारा का सारा SYLLABUS आपके ट्वेल्थ बोर्ड का SYLLABUS है। मैं मैं बताना चाहूँगा, अगर आप तैयारी करना चाहते हो तो आप सीबीएसई बोर्ड की बुक्स क्लास ट्वेल्थ वगैरह की पढ़ सकते हो, कोई भी क्वेश्चन इससे बाहर नहीं जाएगा। या फिर आप अरिहंत वगैरह की बुक ले लो, रेडीमेड जो बुक आती है उसमें सारा SYLLABUS होता है, उससे भी तैयारी कर सकते हो। अदरवाइज जो बेस्ट है, अगर आपको एकदम बेस्ट चाहिए तो आप सीबीएसई बोर्ड की बुक से पढ़ सकते हो। ठीक बच्चों, ये बात हो गई। और निगेटिव मार्किंग में बता दिया दशमलव पाँच नंबर आपका काटा जाएगा। तो इस तरह हमने फेज़ वन की चर्चा अच्छे से कर ली। और देखो ये आपके मिनिमम अड़तीस परसेंट नंबर लेके आने हैं और एस सी एस टी वालों को तैंतीस परसेंट नंबर लेके आने, तभी आप जो है ना पी एस टी और फिजिकल इफिशिएंसी टेस्ट के लिए बुलाए जाओगे अथवा आप यहीं से बाहर कर दीजिए। अब यहाँ से क्या हुआ, देखिए यहाँ पर लिख रखा है टोटल ट्वेंटी टाइम्स बच्चे ज़्यादा लिए जाएंगे, मतलब बीस हज़ार बच्चे, हज़ार की vacancy है तो बीस हज़ार बच्चे ले लिए जाएंगे। अब उनका किया जाएगा आपका पीईटी और PST। अब हम बात कर लेते हैं, हमने फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट के ऊपर बात कर ली थी कि आपकी हाइट वेट कितना होना चाहिए। यहाँ पर मेनली हम बात करने वाले हैं आपकी फिजिकल इफिशिएंसी टेस्ट की। अब इसमें क्या नापा जाने वाला है, आप देखो फिजिकल इफिशिएंसी टेस्ट, इसमें आपकी होगी 1600 मीटर की रेस, ये मेल वाले कैंडिडेट के लिए है, फीमेल वाले के लिए यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा। अब देखो मेल वाले कैंडिडेट के लिए 1.6 मतलब 1600 किलोमीटर की रेस है 6.5 मिनट में, और लॉन्ग जंप 3.65 मीटर की है, तीन चांस मिलेंगे, और हाई जंप 1.2 मीटर की है, आपको मिलेंगे तीन चांस। एक इंपॉर्टेंट बात बताऊं, इस vacancy में अगर कोई फौजी मतलब कि एक्स सर्विसमैन मतलब भूतपूर्व फौजी, और जो फौजी अभी हैं जो जनरल ड्यूटी जीडी में भर्ती हुए थे, जो कांस्टेबल के पद पर भर्ती हुए थे, अगर वो बच्चे इसमें अप्लाई करते हैं तो उनका फिजिकल इफिशिएंसी टेस्ट नहीं होगा। कहने का मतलब उन्हें रनिंग करने की, लॉन्ग जंप या हाई जंप लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ उनका हाइट वेट नापा जाएगा, ठीक है। और आपको करना क्या है, ये वीडियो आप शेयर कर सकते हैं ऐसे अपने फौजी भाइयों से जो कांस्टेबल के पद पर रिक्रूट हुए थे, कांस्टेबल के पद पर भर्ती हुए थे, उन्हें आप शेयर कर सकते हैं, ताकि क्या हो सकता है, अब यह कांस्टेबल और हेड कांस्टेबल में बड़ा अंतर हो जाता है, पैसे का भी अंतर हो जाता है, रुतबे का भी अंतर हो जाता है। तो आप उन्हें दे सकते हैं, ये वीडियो शेयर कर सकते हैं ताकि सबका भला हो सके, जो ज़रूरतमंद है उसके तक ये वीडियो पहुँच सके, ठीक है। तो वीडियो को शेयर जरूर करना है आपको। अब देखो फीमेल वाले बच्चों के लिए क्या है कि आठ सौ मीटर की रेस है चार मिनट में, नौ फीट की लॉन्ग जंप है, तीन चांस आपको मिलेंगे, तीन फीट की हाई जंप है, तीन चांस आपको मिलेंगे, ठीक है। ये बात हो गई। जब आपका फिजिकल इफिशिएंसी टेस्ट और आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट हो रहा होगा तब बच्चों आपका डॉक्यूमेंट वेरीफाई भी किए जाएंगे। जैसा कि आपने देखा हो रैली भर्ती है, कोई भी भर्ती होती हो, सॉरी, जैसे भी आपने देखा हो कि कोई भी रैली भर्ती हो या कोई भी भर्ती हो तो आपके डॉक्यूमेंट वेरीफाई होते तभी आप फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट या कोई भी रैली भर्ती में रेस के पार्टिसिपेट कर सकते हो। ऐसे यहाँ भी है, जब आप देने जाएंगे तब आपके डॉक्यूमेंट भी चेक होंगे, आप सारे डॉक्यूमेंट लेके जाना, education certificate, ITI diploma, age के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए, ओबीसी का सर्टिफिकेट, एससी एसटी का सर्टिफिकेट या कोई भी अन्य सर्टिफिकेट जो आपने छूट या लाभ चाहा हो उसका सर्टिफिकेट आपसे लिया जाएगा। अब इसके बाद बात आती है जो सबसे इंपॉर्टेंट है, वो बात आती है Descriptive Test की, मतलब कि वर्णात्मक परीक्षा, वर्णात्मक वर्णात्मक परीक्षा, ठीक है, मतलब आपको वर्णन करना, लिखना अपने हाथ से है। तो जो बच्चे पीटी और PST में क्वालिफाई हो जाएंगे वो देंगे इसका टेस्ट। अब देखो यहाँ पर हम बात करेंगे रेडियो ऑपरेटर वाले पदों पर Descriptive Test कैसा होगा। देखो आपके दो तरह के टेस्ट होंगे, Written Test, एक ये डिस्टिंक्ट, इसका मतलब भी होता है लिखित परीक्षा, इसका अंग्रेजी लिख दी इसका मतलब ये नहीं कुछ अलग सी चीज़ हो गई, ये इसका मतलब भी है। डिक्टेशन टेस्ट का मतलब लिखित परीक्षा, और इसका Descriptive Test का मतलब ये भी आपकी लिखित परीक्षा, इसमें थोड़ा सा वर्णन आपको ज़्यादा करना पड़ेगा, वर्णनात्मक परीक्षा मतलब लिखित परीक्षा, ठीक है। अब इसमें क्या होगा, जो पहला वाला ये Descriptive Test, इसमें डेढ़ सौ नंबर के टोटल क्वेश्चंस रहेंगे, दो घंटा तीस मिनट का आपके पास टाइम रहेगा। और देखो इसमें कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है।
आप कभी भी देखो जो Written Test होते हैं जिसमें आपको लिखना पड़ता है, मतलब लिखेंगे आप Descriptive Test, वर्णनात्मक परीक्षाएँ, उसमें कभी निगेटिव मार्किंग नहीं होगी, हमेशा निगेटिव मार्किंग ऑब्जेक्टिव में होती है। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें होती जैसे कि आपने ए से लिखा, ठीक है, तो वहाँ पर ये लोग लगा देते हैं। मैं बताऊँगा कहीं कहीं जगहों पर ये जो है ना, जहाँ पर स्पेलिंग चेक की जाती है वहाँ पर मोस्टली ये चीज़ लगा दी जाती है कि आपने वर्ड गलत लिखा तो इतना नंबर काटा जाएगा, लेकिन यहाँ पर आपका जो है ना निगेटिव मार्किंग यहाँ पर नहीं होने वाली है, ठीक है। तो ये बात इसकी होगी। अब और इसमें पूछा क्या जाएगा, वही फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स, और इसमें साथ में आपकी रीजनिंग और अंग्रेजी पूछी जाएगी, ठीक है। जो आर ए वाले, आर ओ वाले बच्चे हैं उसमें आपके यहाँ से ध्यान रखिएगा, उसमें यहाँ इंग्लिश पूछे जाने वाली है, लेकिन जो RM वाले रेडियो मैकेनिक के बच्चे हैं उसमें इंग्लिश की जगह आपकी पूछी जाएगी इलेक्ट्रॉनिक्स, मैं आपको वो भी बताऊंगा। तो इस तरह हमने इसके बारे में देख लिया। अब इसके बाद जो साथ में एक और आपका टेस्ट होगा डिक्टेशन टेस्ट, इसे भी लिखित परीक्षा कहते हो। इसमें आपका इंग्लिश राइटिंग जैसे कि एसे वगैरह हो गया, लेटर वगैरह हो गया, ये सब चीज़ें आपसे लिखवाई जाएगी। सौ वर्ड का लिखवाया जाएगा, पचास नंबर का होने वाला है, ठीक है। और आपका पैराग्राफ रीडिंग वहीं कराएंगे, मतलब आपसे पैराग्राफ पढ़वाएंगे, अंग्रेजी का पैराग्राफ आप पढ़ पाते हो कि नहीं पढ़ पाते हो, इसमें सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का, इसमें कोई नंबर आपको नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो और qualifying marks for the dictation test will be अड़तीस परसेंट, वही सेम है, अड़तीस परसेंट मिनिमम नंबर लेके आने हैं जनरल ओबीसी वालों को, और तैंतीस परसेंट नंबर लेके आने मिनिमम एस सी एस टी वालों को। तो इस तरह बच्चों ये रिटन एग्जाम के बारे में हमने देख लिया आर ओ वाले बच्चों के लिए, मतलब रेडियो ऑपरेटर के लिए। अब हम थोड़ा सा देखेंगे आपको रेडियो मैकेनिक वाले बच्चों के लिए, ठीक है। अभी मैं आपको इसके बारे में थोड़ा सा बताऊंगा। और ये देख लीजिए, यहाँ पर इन्होंने बता दिया है कि बोथ आपके टेस्ट जो है ना मैंडेटरी और फाइनल जो मेरिट लिस्ट बनेगी will be prepared on the इनके बेस पर, मतलब जो आपके रिटन एग्जाम हुआ है इसके बेस पर आपकी जो है ना बनेगी। और यहाँ पर ध्यान रखें, जब आपका डिक्टेशन टेस्ट होगा, मतलब जब आपको ए से वगैरह लिखवाया जाएगा तो आपका जो अंग्रेजी में लिखवाएंगे उसमें निगेटिव मार्किंग आपकी चलेगी, ढाई नंबर कटेगा अगर आपने जो है ना किसी एक वर्ड में सिंगल लेटर की मिस्टेक की। अगर आपने पूरे वर्ड की मिस्टेक कर दी तो आपका पाँच नंबर कटेगा। ये किस टेस्ट की बात कर रहा हूँ मैं, मैंने आपको बताया था इस वाले टेस्ट की, डिक्टेशन टेस्ट। इस वाले परीक्षा में थोड़ा इसे हम साफ कर देते हैं, साफ नहीं इसे ले लेते हैं। इस टेस्ट में आपकी जो है ना निगेटिव मार्किंग रहेगी, इंग्लिश आपको राइटिंग करवाई जाएगी। अगर आपने इसमें गलत किया लिखने में, जो इसके ऊपर वाला है इस वाले टेस्ट में, इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं है जो दो घंटे ढाई मिनट का है, लेकिन जो ये टेस्ट है जिसमें आपको अंग्रेजी का एसे या लेटर लिखवाएंगे इसमें निगेटिव मार्किंग रहेगी, तो ध्यान रहे आपका, ठीक है। मैंने आपको इसके बारे में बता दिया। अब हम रेडियो मैकेनिक से देख लेते हैं। रेडियो मैकेनिक लिए क्या है बच्चों, सेम टेस्ट वही है आपका, आपकी भी फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, मैथ्स है और लॉजिकल रीजनिंग, बस अंग्रेजी की जगह आपकी इलेक्ट्रॉनिक्स आ गई है। ध्यान है, क्योंकि आप मैकेनिक बनने हो। देखो आर ओ मतलब ऑपरेटर, आपको सिर्फ ऑपरेट करना है।
RM मतलब मैकेनिक, आपको मैकेनिक मतलब आपको मैकेनिक तो मिस्त्री होते ही हैं, तो आपको इलेक्ट्रॉनिक्स भी इसमें पूछी जाने वाली है, ठीक है बच्चों। तो ये चीज़ ध्यान रहे, कक्षा बारह का स्तर रहेगा, मतलब वही आपके जो बोर्ड एग्जाम रहे हैं, अगर आप सीबीएसई बोर्ड की किताबें पढ़ सकते हैं तो बहुत बढ़िया, क्योंकि क्वेश्चन पेपर सेट उसी से होगा। तो और आपका मैक्सिमम टाइम तीन घंटे इसमें मिलने वाला है, और इसमें भी आपकी कोई निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी, कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी, ठीक है। तो यहाँ तक हमने बड़े ही अच्छे से चीज़ें देख ली, और मिनिमम आपको अड़तीस परसेंट नंबर लेके आना है जनरल ओबीसी के लिए, और तैंतीस परसेंट नंबर एस सी वालों के लिए लेके आना है। ये आपका रिटन एग्जाम की बात हो गई, और यही नंबर आपके फाइनल मेरिट लिस्ट में जाएंगे और किसी के नंबर फाइनल मेरिट लिस्ट में नहीं जाएंगे। अब इसके बाद आपका होगा medical exam, final medical exam. अब जो बच्चे मेडिकल एग्जाम के बारे में ऊपर आपको बता ही चुका हूँ, ठीक है। तो ये बात हो गई मेडिकल एग्जाम के बारे में, आइज़ वगैरह के बारे में बता दिया हूँ सारी चीज़ें। इस तरह हमने इसका सारा SYLLABUS बड़े ही अच्छे ढंग से, खूबसूरत तरीके से हमने अच्छे से इसे कंप्लीट किया। अगर फिर भी आप कुछ जानना पूछना चाहते हो तो कमेंट कर सकते हो, वरना मैंने कुछ कमेंट के लायक छोड़ा नहीं, हर चीज़ को अच्छे से बताया। और एक चीज़ और बताऊँ आपको कि आप SYLLABUS देखने के लिए सरकारी sarkari syllabus dot com S Y double L A B U S dot com पर भी जा सकते हैं। इस वेबसाइट पर आपको जो भी सरकारी नौकरी निकलती है उसका SYLLABUS बड़े ही अच्छे ढंग से मिल जाता है। लेकिन क्या होता है कि आपको एक दिन बाद करीब मिलता है, तो आज तो आपको इसमें नहीं मिलेगा, कल तक इसमें अपलोड हो जाएगा और बड़े ही अच्छे ढंग से हो जाएगा इसका SYLLABUS. तो आप इस वेबसाइट पर जाकर भी किसी भी सरकारी जॉब का जो करंट में आती रहती है उनका SYLLABUS आप देख सकते हो, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए, और वीडियो पसंद आए हो, क्योंकि मेहनत होती है, आपकी भी देखने में मेहनत लगती है, टाइम लगता है और मेरा भी बनाने में लग जाता है। तो अगर आप इसे लाइक कर दे तो हमारा हौसला बढ़ता है, हम और अच्छे वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं। तो लाइक ज़रूर कीजिए, ठीक है। हम आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम।